अबस्कार दोस्तों आपका स्वागत हैं मेरे इस चैनल पर दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ चाय पत्ती की अगर हम बात करें और उत्तर परदेश को छोड़ दें तो दोस्तों कोई बजाई नहीं है क्योंकि सबसे ज़्यादा मिलेगा हर यह कोई अब करते हैं कि वहां उत्तर परदेश के उन्दर चाय पत्ती का वेपाल करें और उत्तर परदेश के इंदर चाय की सपोड़ है लेकिन दोस्तों अगर आपटे यूपी से हैं और आप चाहते है कि आपका market डवलप करना आपको अच्छी चाहए दिए गजना तो दोस्तों आज हमारे पास यूपी सीनिस के अंदर सेंपल आए हैं और भी सेंपल आते हैं हमने कुछ चुरिंदा यूपी से जो हमारे पास सेंपल आये हैं उनको सेलेक्ट किया है दोस्तों कुछ लोकल ग्रांड भी वहाँ पर अच्छे बिक रहे हैं तो कुछ कंपनी हैं जो लंबे समय से वहाँ पर हैं अब लंबे समय से होने का मतलब यह हैं कि वो लोग क्वालिट कि दे रहे हैं या नहीं क्वालिटी देंगे तब ही उस एरिया में वह राज कर पाएंगे तो यूपी दोस्तों शेत्र में बहुत बड़ा है एक तरफ उसकी बिहार तक्षीमा है मंद्यपर्दीश हैं तो इस तरफ हर्याना आजाता है उत्राग्मंड आजाता है राजस्त पर आजाते हैं आपके ज़्याधा तर आसाम डौार्स वोदीश टो फार लिए जए हैं यहां पर नोवर की माहारानी डेंधी है लमबे समय से अपना मार्केट बनाया है और बनाए घी भी क्योंकि क्वालिटी दे रही हैं तो क्वालिटी जो देगा वो अपने कस्टमर के उपर राज करेगा कस्टमर उसे अपनी आप बिठाएंगे तो इस बात को आप भूले नहीं रापार करना है तो केबल मार्जन भी नहीं हुता रापार के लिए आपको चाहिए कि आप क्वालिटी भी ले अब बात करें उत्तर परदेश के मार्केट की तो दोस्तों वहाँ पर टाटा अगनी जो अपनी लोगर रेंज के अंदर दिल करती हैं मतलब सपलींगी 180-220 के बीच में भी मार्केट हैं तो टाटा का फिल्म्यम इस पेसली उत्तर परदेश के लिए आप देख सकते हैं तो साड़े 300-400 रुपे की भी चाहिए वहाँ पर बिक्ती है तो यह हम नहीं कह सकते हैं कि यूपी में अक्येवल लोवर रेंज का ही माल बिकता है अच्छा भी बिकता है महाराही 300 रुपे से जादा और 300 रुपे के अंदर भी अपनी चाहिए देता है तो दूसरी बात करें तो रेट लेवल के रूप में अच्छी चाहिए वहाँ पर चलती है तो फुल संभावना है यूपी के बाजार के अंदर पुल जो भी काम करना चाहता है उत्तर परदेश में आप के लिए बड़ी अपोर्शनटी ह कि आप काम कीजिए जानना है आपको कि आपको सहारनपूर में कैसी चाहिए चलती है तो वापस बुरतपूर में कैसी चलती है मेरट में कैसी चलती है तो मौ के अंदर कैसी चलती है वाराणसी के अंदर कैसी चलती है फिजाबाद के अंदर कैसी चलती है तो लखनों का क्या मारकेट हैं अब आपको होना चाहिए पता कि आपको माल बेजना है सामली हो आपको रामपुर हो बहुत बड़ा है पीली भीट हो हातरस हो कोई भी अरिया हो हमारे पास सैंपल आते हैं दोस्तों कन्योज में जो चाह विखती है वो चाहिं आपको सारंद पुर्टा ही देखने पूंद लेगा जो मुरादा बाद में दानेदार चाहिए तो आप महाउवी या इस बेड़ में जाओगे तो वहाँ पर आपको बारिच चाहिए देखने को मिलेगी महारानी भी अपने दो तरह की डین मिलेग बनाती हैं अच्छी क्वार गी देती है मिडियं भी बनाती है तो आपकी रिक्वायमेट क्या है यह मैसेज क्या दिए म आपको बताएंगे आप अपना सेंपल भी हमें बेश सकते हैं ताकि हम आपको टेस्ट करें तो लोग तो यह दो हमारा उट्तर प्रदेश से इस पेसल पार्ट वन वीडियो इसमें आपको बताया है कि मार्केट कैसा है, मार्केट में क्या चीज चलती है, किस तरह से आपको वैपार करना है और इ तो चाय का वेन्यवसन अच्छा होता है अब आख करें तो कर्सी प्रधान राज्य हैं तो वहां पर दुधारू पशुल भी है तो इस वज़े से लोग का रोजान सहर हो या गाम हो चाय की तरफ जाजा है और दूसरी बात करें यूपी के अंदर चाय पे वही राज करेगा ज पर क्या होता है दोस्तों एक ब्रांड के पीछे लोग भागते हैं और उसी ब्रांड को मोका देते हैं दूसरी किसी भी ब्रांड को मोका नहीं मिलता है चाय आप कितना भी क्यों न जोर लगा दे लेकिन यूपी में मैंने देखा है कि अगर आप अच्छी चाय बेच रहे ह होगा ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं दर्दने वाद जैसे रहा है